नमस्ते फ्रेंड्स Omliness पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के दिन की शुरुआत हमारी इतने भाग दौड़ से हुई कि मैं आपको क्या ही बताऊँ। कल मैंने बहुत दिनों बाद वीडियो शूट किया था, लेकिन कल मैंने अचानक से अपने ऊपर बहुत सारा काम डाल लिया, जिसकी वजह से मेरा पूरा दिन बहुत हेक्टिक सा रहा और आज मैं लेट उठी हूँ। घर के बहुत सारे काम थे, एक तो हमारा लाइटर काम नहीं कर रहा है, आज जा कर के लाइटर भी नया लेकर के आना है। यहाँ मैंने लंच की तैयारी काफ़ी जल्दी में की है। मैंने यहाँ केले का कोफ्ता बनाया है, उसके साथ में चावल बचे हुए थे घर पे, पुलाव पति देव ने बनाया था परसों वाले दिन, तो वो पुलाव बचा हुआ था, तो मैं पति देव के लिए वो पुलाव गर्म कर रही हूँ हल्का घी डाल करके। कल का आटा भी बचा हुआ था जिसके हमने पराठे बनाए थे ना, तो बस दो पराठे जितना आटा बचा हुआ था, तो मैंने अपने लिए दो पराठे बना लिए। पति देव के लिए राइस गर्म किया और जो कोफ्ते मैंने बनाए थे केले के वो यहाँ पति देव ने मेरी थोड़ी हेल्प कर दी, खाना वो लेकर के गए निकालने के लिए, जब तक से मैंने यहाँ पे पराठे बना करके काम को पूरा किया। तो कभी-कभी होता है ना, जब आप बीमार होकर के उठते हो तो आपकी एनर्जी ऐसी ही लो रहती है, ज़्यादा काम करने की इच्छा नहीं होती, लेकिन आप ढेर सारा काम अपने सिर पे उठा लेते हो। तो कुछ इस तरीके से देखो मैंने ये केले के कोफ्ते बनाए थे, इसमें बहुत ज़्यादा समय मेरा लग गया। उसके साथ में ये जो राइस है ना, ये पुलाव पति देव ने बना करके रखा था, फ्रिज से बस निकाला मैंने, इसी को अच्छे से गर्म कर दिया। यही था हमारे पास में आज खाने के लिए। खाना फिनिश करने के बाद में मैंने आज एक बहुत ही ज़रूरी काम किया। ये कढ़ाई आप अक्सर मेरे वीडियो में देखते होंगे, जिसकी पूरी तरीके से बैंड बजी हुई है, सामने से भी इसमें बहुत ज़्यादा तेल है और पीछे से भी इसकी हालत बहुत ही ख़राब है। तो आज हम लोग इस कढ़ाई को साफ़ करेंगे। इसे मैं सिर्फ तलने के लिए यूज़ करती हूँ, इसलिए इसकी हालत कुछ ऐसी है। ये सिर्फ और सिर्फ तेल है। तो इसे साफ़ करने के लिए सबसे पहले तो मैंने ये ग्लव्स पहन लिया है, हार्पिक लिया है, ये एकदम नया हार्पिक है, इसे मैं बाथरूम में इस्तेमाल नहीं करती हूँ। इस हार्पिक को मैंने लेकर के इस कढ़ाई के ऊपर में पहले अच्छे से डाला है। तो हम लोग इसे आगे का हिस्सा नहीं साफ़ करेंगे इस हार्पिक से, पीछे का हिस्सा साफ़ करने के लिए मैंने ये हार्पिक इस पे डाला। अच्छे से हम लोग इसे स्क्रब करेंगे। मैंने एक कोट लगा दिया। देखो कढ़ाई क्योंकि ऐसे गोल है ना, तो बहुत जल्दी से तेज़ी से ये हार्पिक बह जा रहा है। तो मैंने इसे काफ़ी अच्छे से लगा करके रखा और उसके बाद में ये जो स्टील वाला जाला आता है ना, तो उस जाले को लेकर के हम लोग इसे काफ़ी अच्छे से स्क्रब करेंगे। तो ये ध्यान रखिएगा कि ग्लव्स ज़रूर से पहनिएगा, वरना आपके हाथ ख़राब हो जाएंगे। इसे काफ़ी अच्छे से मैंने दो तीन मिनट तक अच्छे से स्क्रब किया और स्क्रब करते के साथ ही देखो इसमें कितना ज़्यादा अंतर आपको साफ दिख रहा होगा। इसकी जितनी भी चिकनाई जो थी वो काफ़ी अच्छे से छूट गई है। कढ़ाई का एकदम से काया पलट हो चुका है। अब हम लोग इसे ले जा करके अच्छे से पानी से धो करके देखते हैं कि ये सच में उतना साफ़ हुआ है या नहीं हुआ है। तो ये देखो मैंने इसे एक सिंपल वाटर जो होता है ना, नल वाले पानी से मैंने धोया है और ये पहले से काफ़ी ज़्यादा चमचमा गई है। इस कढ़ाई को एंड में मैंने जो नॉर्मल विम होता है ना, विम साबुन से मैंने इसे अच्छे से सॉफ्ट वाले स्क्रब से स्क्रब करके अच्छे से धो दिया।
और हमारी कढ़ाई बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही है। आप देख सकते हैं कि कढ़ाई कैसे मिनटों में चमक उठी है और पीछे जितना भी तेल लगा हुआ था और वो काला धब्बा था वो बहुत हद तक छूट चुका है। तो इस तरीके से मैंने कढ़ाई के पीछे का हिस्सा तो आपको साफ़ करके दिखाया, सामने भी आप देख रहे होंगे हैंडल्स के पास में इसमें ऑयल और डर्ट जमा हुआ है। इसे साफ़ करने के लिए मैंने बेकिंग सोडा लिया है एक टेबल स्पून जितना। इसमें मैंने एक टेबल स्पून जितना ही सिरका लिया है, विनेगर, वाइट विनेगर मैं यूज़ कर रही हूँ। ये ब्रश मैं kitchen में ही रखती हूँ, ये भी यूज़ किया हुआ ब्रश नहीं है, ये एक नया ब्रश है जिसे मैंने kitchen में प्रेशर कुकर का हैंडल साफ़ करने के लिए निकाल करके रखा है। तो इस ब्रश को लेकर के हम लोग अपनी कढ़ाई को अच्छे से ये बेकिंग सोडा और विनेगर के सोल्यूशन से स्क्रब करेंगे। तो मैंने ब्रश लेकर के अच्छे से ब्रश किया है, एक्चुअली स्क्रब नहीं ब्रश किया है मैंने। अच्छे से इसे ब्रश करेंगे ना तो उसका जो तेल तेल जो इसमें रहता है ना, क्योंकि एक नॉन स्टिक कढ़ाई है, छोटी कढ़ाई है, इसमें बहुत ही तेल था, तो इस तेल को साफ़ करने के लिए मैंने इस तरीके से पहले इसे बेकिंग सोडा और विनेगर से साफ़ किया और एकदम आखिर में मैंने थोड़ा सा विम लिक्विड डाला है। इसे अच्छे से मैंने ब्रश लेकर के ब्रश किया है ताकि हमारी कढ़ाई में कोई डेंट ना आए। कि वैसे तो मैं इसमें लोहे का यूज़ करते रहती हूँ सामान, लेकिन फिर भी मैंने इसे काफ़ी अच्छे से साफ़ किया और ये देखो मिनटों में हमारी कढ़ाई जो है वो चमक करके तैयार हो गई है। पहले ये कढ़ाई कैसी दिख रही थी और अब ये कढ़ाई कैसी दिख रही है आप देख सकते हैं। साइड से भी सारा का सारा ऑयल जो है वो अब हट चुका है। तो कुछ इस तरीके से मैंने अपनी कढ़ाई को आज साफ़ किया है। उसके साथ में मैं अब आपको बताती हूँ कि बचे हुए विनेगर और बेकिंग सोडा का हमें क्या करना है। तो ये बॉटल साफ़ करने वाला ब्रश है। आप अक्सर देखते हैं कि मैं फ्लास्क यूज़ करती हूँ, मैं और पतिदेव दोनों मोस्टली गर्म पानी ही पीते हैं और कभी-कभी इसमें दूध रख देती हूँ या फिर चाय रखते हैं, तो ये फ्लास्क कभी-कभी महकता है या फिर अंदर से ऐसे भी आप देखेंगे कि फ्लास्क काफ़ी गंदा हो जाता है। जब आप इसे इस बेकिंग सोडा और विनेगर वाले सोल्यूशन से साफ़ करेंगे, उसके बाद एंड में मैंने इसमें बस थोड़ा सा विम लिक्विड डाल करके साफ़ किया है। आपका फ्लास्क बहुत ही नया सा हो जाएगा, अंदर से जितनी भी गंदगी थी वो सारी की सारी गंदगी चली गई है और अब हमारा फ्लास्क ये बिल्कुल से भी स्मेल नहीं करेगा, तो कोई ऑफ स्मेल इससे नहीं आने वाली है। तो आज मैंने आपको बताया कि कैसे हम लोग घर पे हमारे घर की चीज़ों को साफ़ से रख सकते हैं। अब मैं आपसे मिल रही हूँ सीधा शाम में और यहाँ देखो डिनर की तैयारी चल रही है।
यहाँ कुकर में पतिदेव ने आलू चढ़ाया है, यहाँ मूंगफली फ्राई हो रहा है, उसके साथ में यहाँ पतिदेव प्याज लेकर के बैठे हैं, प्याज छील रहे हैं। बताओ पति, क्या बन रहा है आज?
तो एक ही तरह खाना खा के मन भर गया था तो सोचे कि क्यों नहीं कुछ थोड़ा सा अलग बनाया जाए।
क्या अलग बना रहे हो आज?
आलू वाला सैंडविच।
ओके आलू सैंडविच बना रहे मसाले
हाँ हाँ आलू वाला सैंडविच है। एक्चुअली एक्चुअली बेसिकली क्या है, ये सैंडविच रहेगा जिसमें आलू की स्टफिंग होगी, ठीक है? और बीच में एक जैसा जो मेरे लिए मैं अपने लिए बनाऊँगा, तुम्हारे वाले में तो चीज़ नहीं डालूँगा मैं अपने वाले में
मैं आलू सैंडविच खा ही नहीं रही।
नहीं, तुम्हें एक दिया जाएगा।
मैं ब्रेड जैम खाऊँगी।
एक दिया जाएगा तुम्हें, इतना अच्छा।
मैं आधा खा लूँगी।
तुमसे रहा नहीं जाएगा ना, आधा एक तो खाना ही पड़ेगा।
अच्छा देखा जाएगा। जल्दी बनाओ यम्मी यम्मी बनाओ।
हम्म हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
पतिदेव थोड़ा देर या स्लो काम करते हैं, लेकिन उन्होंने बहुत ही चटपटा सा आलू का मसाला यहाँ तैयार करके रखा है।
वाह तुम खा भी लिए?
नहीं, बादाम जो नीचे
तुम क्या खा रहे हो? फिर तुम पहले खा लिए।
बादाम टेस्ट करा, कोई भी जो को एमसी में क्या बोलता है, कोई भी अगर कुक है और या शेफ है, उसे अपना खाना पहले टेस्ट करना चाहिए।
अब आज ये खाना अच्छा नहीं निकला तो मैं तुम्हें बता रही हूँ।
बिल्कुल अच्छा कोई इसमें दो राय नहीं है कि ख़राब होगा। हम्म, काफ़ी अच्छा होगा। स्टफिंग देख के नहीं लग रहा है तुम्हें?
भूख लग रहा है। पहले मुझे भूख नहीं लगा था, मुझे भूख लगा।
तुम तो नहीं खाने वाली थी?
नहीं, मुझे चाहिए, भूख लग रहा है।
तो बस हर रोज़ की तरह हम लोग अपने डिनर के साथ में मास्टर शेफ़ का नया एपिसोड लेकर के बैठ गए हैं। पतिदेव ने ये जो सैंडविच बनाया था, पहले तो मेरी खाने की इच्छा नहीं थी, फिर पता नहीं क्यों मुझे देख कर के भूख लग गया तो मैंने भी यही सैंडविच खाया, जो कि खाने में आज बहुत ही टेस्टी बनाया था पतिदेव ने। मतलब मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि पतिदेव इतना अच्छा सैंडविच बनाएँगे। तो आज सैंडविच खा करके मन काफ़ी ज़्यादा खुश हो गया। बस बस कुछ ऐसा था हमारा आज का दिन और आज का व्लॉग। उम्मीद करती हूँ आपको हमारी मेहनत पसंद आई होगी। कल फिर मिलूँगी आपसे एक प्यारे से अच्छे से व्लॉग के साथ में। तब तक से अपना बहुत अच्छे से ख्याल रखिएगा। Take care, bye bye.